जय श्री राम, जय हनुमान। केवल हनुमान जी के सच्चे भक्त ही देखें। उत्तर रामायण में एक प्रसंग आती है। अश्वमेध यज्ञ जब पूरा हो गया, इसके बाद भगवान श्री राम ने अपनी सभा का आयोजन किया। सभी देवताओं को आमंत्रित किया गया, ऋषि मुनियों को बुलाया गया, किन्नरों, यक्षों, राजाओं आदि को भी उनमें आमंत्रित किया गया। सभा में सभी आए। अब नारद मुनि के भड़काने पर एक राजा ने भरी सभा में ऋषि विश्वामित्र को छोड़कर सभी को प्रणाम किया। अब ऋषि जो है विश्वामित्र, वो गुस्से में आ गए, क्रोध में आ गए और उन्होंने भगवान श्री राम से कहा कि अगर सूर्यास्त से पहले श्री राम ने उस राजा को मृत्युदंड नहीं दिया तो वो राम को श्राप दे देंगे। इस पर श्री रामचंद्र जी उस राजा को सूर्यास्त से पूर्व मारने का प्रण ले लिया। अब श्री राम जी ने प्रण की खबर पाते ही राजा भागा भागा हनुमान जी के पास जाता है और हनुमान जी की माता अंजनी के शरण में चला जाता है। बिना पूरी बात बताए उसने प्राण रक्षा का वचन मांग लिया हनुमान जी की माता से। तब माँ अंजनी ने हनुमान जी को राजन की प्राण रक्षा का आदेश दिया। अब हनुमान जी जब माता की माता की बात हो तो भला वो कैसे टाल सकते हैं। श्री राम जी की शपथ लेकर कहा कि कोई भी राजन का बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। लेकिन जब राजन ने बताया कि भगवान श्री राम जी ही उनका वध करने का प्रण किए हैं, तब हनुमान जी बहुत ही धर्म संकट में फंस जाते हैं और राजन का प्रण प्राण कैसे बचाया जाए, माता का दिया हुआ वचन को कैसा पूरा कैसे पूरा करें, ये भगवान श्री राम जी को श्राप से कैसे बचाएं, तमाम तरह के प्रश्न इनके मन में घूमने लगती है। अब धर्म संकट में जब फंस जाते हैं हनुमान जी, तब एक योजना बनाते हैं। हनुमान जी राजा से कहते हैं कि सरयू नदी के तट पर जाकर राम नाम जप कीजिए। अब हनुमान जी खुद सूक्ष्म रूप में राजन के पीछे छिप जाते हैं। जब राजन राजा को खोजते हुए श्री राम जी सरयू तट पर पहुंचते तो उन्होंने देखा कि राजा राम राम जप रहा है। अब प्रभु श्री राम ने सोचा, ये तो मेरा भक्त है, मैं भक्त के प्राण कैसे ले लूं। तब श्री राम जी ने राजभवन लौटकर ऋषि विश्वामित्र से अपनी दुविधा कही। अब विश्वामित्र अपनी बात पर अडिग रहे और जिस पर श्री राम जी को फिर से राजा के प्राण लेने हेतु सरयू के तट पर लौटना पड़ा। अब होता क्या है वहाँ पर कि जब श्री राम जी के समक्ष भी धर्म संकट फिर भी है, वो खड़े हैं चुपचाप, राम नाम जप रहा है राजा। अब भक्त का वध कैसे करे? श्री राम जी सोच ही रहे थे कि हनुमान जी को उनके साथ होना चाहिए था। अब हनुमान जी को श्री रामचंद्र जी याद करते हैं तो सूक्ष्म शरीर में जो हनुमान जी वहाँ पर छिपे हुए हैं राजन के पीछे, यहाँ पर हनुमान जी को यह पता है कि राम नाम जपते हुए राजा को कोई नहीं मार सकता, खुद मर्यादा पुरुषोत्तम राम भी नहीं मार सकते। ऐसे में श्री राम जी ने सरयू तट से लौटकर राजा को मारने हेतु जब शक्तिवान निकाला, तब हनुमान जी के कहने पर राजन राम राम जपने लगा। अब राम जानते थे राम नाम जपने वाले पर शक्तिवान असर नहीं करता। अब वह असहाय होकर राजभवन लौट आते हैं।
विश्वामित्र उन्हें लौटा देखकर श्राप देने को उतारू हो गए और राम को फिर से सरयू तट पर जाना पड़ा। इस बार राजा हनुमान जी के इशारे पर जय जय सिया राम, जय जय हनुमान गा रहा था। अब प्रभु श्री राम ने सोचा कि मेरे नाम के साथ साथ ये राजन भक्ति और शक्ति की जय बोल रहा है, ऐसे में कोई अस्त्र शस्त्र से नहीं मार सकता। और इस संकट को देखकर श्री रामचंद्र जी मूर्छित हो गए। तब ऋषि वशिष्ठ ने ऋषि विश्वामित्र को सलाह दी कि राम को इस तरह के संकट में ना डालें। उन्होंने कहा कि श्री रामचंद्र जी चाहे वह भी राम नाम जपने वाले को नहीं मार सकते, क्योंकि वह राम नाम के नाम में है और खुद राम में नहीं है। संकट बढ़ता देखकर ऋषि विश्वामित्र ने राम जी को संभाला और अपने वचनों से मुक्त कर दिया। अब मामला जब देखा कि संभल गया है, तब राजा के पीछे जो छिपकर हनुमान जी बैठे हुए थे ना, वो अपने रूप में आते हैं और श्री राम जी के चरणों में आ गिरते हैं। तब कहते हैं, प्रभु श्री राम जी कहते हैं, हनुमान जी आपने सिद्ध कर दिया कि भक्ति की शक्ति सदैव आराध्य की ताकत बनती है और सच्चा भक्त सदैव राम से भी बड़ा रहता है। इस तरह हनुमान जी ने राम नाम के सहारे श्री राम को ही हरा दिया। तो जय श्री राम और जय हनुमान। हर हर महादेव।